यहां पे पिछली क्लास में अपने पढ़ लिया था कि B.I.N. Basic Inorganic Naming अपने पिछली क्लास में Basic Inorganic Naming के बारे पढ़ा था और आज अपने पढ़ने आ रहे है More Concept अब More Concept में क्या होता है सबसे पहले इसमें जो Heading है वो है Some Importance Some Important Word and Definition ठीक है यहां फिर Some Important Words and Definition है अब Definitions किस किस क्यों होंगी वो है आपन यहां पे देहेंगे कि सबसे पहले आएगा यहां पे मॉल अब मॉल क्या होता है मॉल मैंने आपको पिसली क्लास में बताया था कि एक मॉल बराबर कितने किस पिसीज होती है यह है एक Chemical Quantity होती है और यह जिस परकार से एक तरजन बराबर 12 इस पिसीज होती है उसी परकार एक मॉल बराबर यहां पे होते हैं 6.022 into 10 to the power 23 इस पिसीज तो आप यह लिए हैं यहां पे यह है एक Chemical Property है Chemical Property हो ईक सब्सक्राइब हो थे क्यमिकल अब प्रोपर्टी लिए सकते हो प्रोपर्टी भी नहीं लिखो टॉप यहां पे लिख सकते हो गांटी मिकर कांटिंग ठीक है, chemical counting unit है, ठीक है, जिस परकार से अपर मास की उनिच लेते हैं, केज़ी में लेता है, जो लिक्विड होता है, उसकी unit किसमें लेता है लेटर में, उसे परकार से यहां पर तो आपने हैं यह पर देखें तो इहां पर जिस परकार से अपने देखे एक दर्जन पर आबर 12 स्थिज यहनी 1 दर्जन इस रिकष्टी उसी परकार यानि similarly लिखो है आपर similarly यानि उसी परकार one more is equal to 6.022 into 10 to the power 23 species ठीक है student तो आप ये बात भी अपने notes में note करें ये 23 है अच्छे से note करें इसको अब आगे अपन देखने वाले हैं कि मॉल जो होता है उसके किस टाइब के questions आते हैं तो सबसे पहले हैं ये हमें basic से देखने वाले हैं इसका जो first example है ये आपको कोई बोल दे जैसे कई आपको बोलते हैं कि आप पांच जर्जन के ले लेकि आओ तो आपको पांच जर्जन लाणा है तो आप कितने लाओगे पांच जर्जन तो बारा पंचो साइट के लिए आप वहां लेकि आओगे जैसे आपको कोई बोल दे पांच मोर फाइड मोर्स बुक्स तो आप यहां पर क्या बोल होगे फाइड मोर्स बुक्स आ गया इसका मतलब पांच मोर्स किताब पांच मोर्स किताब आ गई तो इसका मतलब यहां पर आपने इसको बोलने वाले सीधा पांच मोर्स किताब एक मोर्स में मैंने कितने बता जैनी है और अबनर को बोलते है इसका अपन जो साइन वोटा है तो अपने इसी ये बैये सकते ARE प्रवाइब पैने बुक्स ओके स्टुडेंट तो यह बात भी नौट करें अब जो टेक्ट नेक्स एक्जाम्पल है नेक्स एक्जाम्पल है यापे पांच ग्राम अनू पांच अनू पर मानू ठीक है तो अनू अब एक चीज हो रहे जो कि आपको मैं नोट में बताऊँ मा नोट में क्या होगा जो अपन देखें हैं अब अपन के पास यह नहया है पांच दो मोल पशाँ हो जाएगाए शीदा साएगा है और धीक है तो नोट में अपन तो बात लिखने वाले हैं जिस वरकार से काफ़ ए से बोलते हैं सर मेरे ये नाम है ये नाम है दर पर ये है उसी प्रकार से मोल को भी आप हमारे जो दुनिया में कई नाम से चाल लगता है तो अपर नेम लिखते हैं नोट में अब वीडियो कोज करके प्लीज इसे नोट कर लिया अगरो जिससे कि आपका टाइम बचे और मेरा भी टाइम बचे अब अपने यहाँ पर नोट क्या लिखेंगे नोट में लिखेंगे मोल को आजकर मोल सब्द का आजकर मोल सब्द का परियोग ग्राम अड़र ठीक है ग्राम आएन ठीक है ग्राम परव यह तीन नाम है यह तो ग्राम मोलिक्यूल एद्सक्राश्राइब हो गया तो ग्राम हो गैंग फिख करके लाट कर करने अब सोच रहुने वह इंगलिए सब्सेल आम सी एज या desem करें तो यह थोड़ा ही तोBaु हिंदी तो चलेगा क्योंकि हिंदी मीडियुम के अटցथ एक्टुडेट वह भी सोचते हैं कि सब पूरे इंगिस लिखते हैं तो इसके बार अपने देखते हैं इसमें क्या है तो एक्जाम्पल में आएगा एक्जाम्पल में यह पूछता है सोडियम के दो ग्राम परमाओं एक्जाम्पल है सोडियम के दो ग्राम परमाओं तो मैंने आपको बताया था ग्राम परमाओं ये रा ग्राम परमाओं ये रा तो ग्राम परमाओं पराबर मौल होता है तो यहां पर 2 मोल सोडियम बोल सकते हैं तो यहां पर जो मोल होता है इसमें भी से मोली बोलते हैं अब जो नेक्स आप लाएं यहां पर दे रखा है दो ग्राम सोडियम परमाणों को मतलब कि मैंने आपको दो ग्राम सोडियम भारी में बता रहा है तो अपने यहां पर जिया हुआ नहीं है तो अपन यहां पर यहां पर जो इसको बोलेगे इसको only बोलेगे 2 gram sodium. आया समझ में? यदि आपको नहीं समझ में आया तो प्लीज आप मुझे comment box में बताएं और यदि आपको अच्छा लगरा हो तो प्लीज इसे जाला जाला सेर करें अब अपन देखेंगे कि यहाँ पर जो पर्माड होते हैं उनकी यूनिट क्या होती है और अगर उनकी यूनिट वो होती है तो उसे ग्राम में कैसे चैंज करते हैं तो अपने यहाँ पर देखते हैं वीडियो पोच्छ करके नोट कर लिया है अगरो अब अपन यहां पर करते हैं सो यहां पर जो क्यूसर नहीं यहां पर जो टॉपिक है ए एम यू एक टॉमिक ठीक है एक टॉमिक मास यूनिट ठीक है हिंदी में या दीज़ को लिखे हिंदे में क्या होगा परमाणो दरवेमान इकाई ठीक है हिंदी में इसको गया यह ना तो यह इसकी दो अपन टेविनेशन लिखने वाले हैं यह एक परकार की दरवेमान की इकाई है अब इसमें लिख लो यह एक परकार की यह एक परकार की यह एक परकार की दरवेमान की इकाई है यह आपको नाम से भी पता चल रहा होगा दरवेमान की इकाई है ठीक है तो जिस परकार अपन एक की जी बराबर क्या बोलते हैं एक अजार ग्राम उसी परकार वन एम्यू बराबर भी कितना होता है और इसको अपन यह वन अपन एन लिख दे तो यह भी बात एक रम सही है इसको सोर करने पर यह वैल्यू फाइंड होती है इसको अग्राम एनी की जाने 6.023 इंटो 10 to the power 23 रख देंगे तो यह वैल्यू आने वाली है अब इसके बेश पर एक एक जांपल करते हैं एक जांपल क्या है इस्टुडेंट्स यावे एक जांपल दिया हुआ है किसी अध्यार्ति का वजन इसी स्टुडेंट्स का वजन इसी विद्यार्ति का वेट ठीके वेट 50 केजी है तो उस विद्यार्ति का वेट कि एम्यू में फाइड इदर लेगे ठीक है यह सिंपल सा जूसन है अब इसे कैसे फाइड करेंगे वह अपन देखते हैं आप इसे वीडियो पोस्ट करके भी पहले सोल कर सकते हो यादि आपको नहीं समझ वह हैं तो प्लीज अब देखे आगी क्या है अब इसमें देखते ह हैं आप लिख सकते हो एक के जी बरावर हजार ग्राम तो पचास के जी बरावर कितना होने वाला है पांट पचास हजार ग्राम ओके और एक ग्राम बरावर मैंने क्या बता है 1.67 इंटू 10 टो दबावर माइनस 24 ग्राम यह मैंने वन इंटू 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 वन ग्राम यह आ गया तो वन ग्राम यहां पर पचास हजार ग्राम की वेलर चाहिए गुणा तो वन ग्राम क्या है एम यू इंटू एन इड़ आप पर पूरा विस्वास है कि आपको यह समझ भी आया होगा यह समझ भी नहीं है तो प्लीजेगा दुबारा से देखें दुबारा से देखते हैं इसको 1kgपर 307 शuine कि दिनल होता है 5000 ग्राम 15000 अब यहां से देखते हैं की बनी ग्राम यहां से आक दो पैठने प्लता का बेट यह रावकर जीए है पांच हिजार ग्राम के तो पांच हेजार ग्राम का वेट चाहने का वेट जीए नहीं और है90 यहां से यह find आगी आप यहां पे value वे put कर सकते हो तो अपन आगे देखते हैं आगे इसमें है परमाणू कर्मा यानि atomic number उसकी definition देखेंगे definition होती क्या है उसके बाद कौन आगे उसके बाद में study करें लड़ो से जैप्ट रहे है अब देखेंगे इसे तो यहां पर जो next topic है next topic का नाम है परमाणू कर्माण अब परमाणू कर्माण यहां पर topic का नाम है तो आपको पता होना चीए कि मैंने परमाणू कर्माण बताए थे एक बराबर क्या पताएदा hydrogen, dopamine, helium, lithium, berlion, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminum, slick on, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium यहां तो यह numbering जो होती है इनकी numbering जो करते हैं उनको बोलते है परमाणू कर्माण जिसे इंग्लिश में बोलते है atomic number जो इसकी जो definition होती है definition यह होती है कि जो atom होता है उसमें जितने protons 5 आते हैं Atom में जितने proton spidas आते हैं उनको ही atomic number कहते हैं उनको atomic number कहते हैं तो यहां पर definition मैं हिंदी में लेकराय 영ल, बोल दियाँ अवैंने English में Atom में जितने proton spidas आते हैं उन्ने atomic number कहते हैं तो आप लेक सकते हो पर्माणों में उपस्थित प्रोटोन की संख्या ठीक है स्टुडेंट पर्माणों में उपस्थित प्रोटोन की संख्या क्या खेलाती है पर्माणों कर्माण और आगे अपन देखते हैं कि पर्माडो कर्मान के लावा और क्या क्या आता है इसमें यह पर्माडो के पहचान करता है यानि जो पर्माडो होते हैं अब आप आपको क्या पता है कि इसका पर्माडो कर्मान कितना है तो अपन जो सोडियम है जैसे आपको बोल दे कि 11 नमबर तो इसका मतलब यह हो गया कि यह है कि परमाणू की पहचान करता है ठीक है यहाँ पर आप कोई समझ में आ गया होगा आगे अपन देखते हैं कि परमाणू द्रव्यमान यानि अभी द्रव्यमान अब परमाणू द्रव्यमान क्या होते हैं तक is पर्मानों में क्या होते हैं पर्मानों में प्रोटोन होते हैं इलक्टोन होते हैं और यह नूट्रोन होते हैं इस परकार से पर्मानों होता है यहां पर इलक्टोन चक्कर करते रहते हैं चारो दरफ यहां पर इलक्टोन होते हैं बाइतरम कोस्ट में इलक्टोन पाए जाते है यह electron है जारी ञारे चीगे उसके अलावा जो नाविक में इस्तित होता है वो होते हैं protons उन्हें होता है neutron ठीके proton उन्हें हो गया है यह neutron छीuh है तो अपने यहां पे देखते है कि तो परमानो दर्वेमान बनता है परमानों दर्वेमान बनता है यानि atomic mass बनता है atomic mass क्या होगा atomic mass का जो form नहोगा submission of proton यानि जितने भी यहां पर proton होगे उनका योग और जो submission of neutron यानि neutron का add और submission of electron उसमें कितने proton है कितने electron है तो इन सब को मिलाके परमानों दर्वेमान बनता है ठीक है तो आगे अपन देखते हैं आगे क्या है इसमें आगे अपन को दिया हुआ है कि परिवाशा इसकी परिवाशा किसी तत्यों के एक परमानों के दर्वेमान को परमानों दर्वेमान कहते हैं किसी तत्व के अब इसकी डेफिनिशन लेख सकते हो कि तो किसी दो कोई element है उसके एक पर्माणों के दरब मान को यनि तो उसका एक atom होता है उसके मास को क्या बोलते है अपन? Atomic Mass किसी पर्माणों के एक किसी पर्माणों में सोरी यहां पर किसी तत्व के एक पर्माणों के बार को ग्राम अनुबार कहते है यनि बार को क्या बोलते है पर्माणों बार बोलते है पर्माणों बार कहते है अब आगे अपन देखेंगे कि एक ग्राम परमाणु बार क्या होता है तो अपने यह बहुत ही याली बेसिक चीज है आप यह याद हो गया तो आपको मोड को से ठड़ा ठड़ा आएगा आगे अपन देखते हैं ठीक है आगे अपन देखेंगे ग्राम एटोमिक मास कि ग्राम एटोमिक मास क्या होता है तो यहाँ पर टोपिक का नाम डाले ग्राम एटोमिक मास हिंदी में लिख लो ग्राम परमाणों द्रवेवान ठीक है इस्टुडेंट्स तो यहाँ भी ग्राम परमाणों द्रवेवान तो इसके अपन सबसे पहले डेफिनिशन लिख लेते हैं आपको इसमें पता होगा ग्राम परमाणों को मैंने क्या बलाए था एक मोल अभी आपको नोट में नोट कर रहा रही कि मोल को ग्राम परमाणों ग्राम आयन वे ग्राम मड़ों भी बोला जाता है मौल परमाडों को यहां परमाडों के बार को ग्राम एटोमिक मास बोलते हैं अब इसकी डेफिनिशन वान गई एक मोल परमाणों के मास को क्या वोता है ग्राम एटोमिक मास तो लिख लो आफ एक मोल परमाणों के द्रव्यमान को को कर आफ है क्राम परमाणों के द्रव्यमान को कहते हैं ठीक आपने नोट करेवा हुआ आगे हैं खें कि इसमें क्यूसम्स देखते हैं कि इसमें और दो फिस्ट दिया है एक नहिंगों फिस्ट है किनIZ अपर जे नाइट्रोजन का परमाणों बाद नाइट्रोजन दिया हुआ है नाइट्रोजन का परमाणों बाद यह फोर्टीन इयम भी दिया हुआ है ठीक है तो अपनको क्या पुछ रहे इससे ग्राम परमाणों बहा निकाले तो अपनको क्या निकालना है नाइट्रोजन का ग्राम पर मनूं द्रपेबार पहले आपको मैं सोट को थोड़ा अच्छे से समझा हमाँ उसके बाद मैं आपको सोट तरीका बता हमाँ इसमें 14aU दिया हुआ है 14aU तरीका बता है यहां पर नाइट्रोजन का ग्राम पर मनूं द्रवेमाद किसका बताना है ना एक मॉल का नाइट्रोजन का ग्राम पर मनूं द्रवेमाद एक मॉल यहने कितने हो गया एने इंटो 14 एम्यू ज़े रहे है वाला पॉन एने रख लेंगे एने ने एने को मार गिया तो यहां पर 14 ग्राम सीधा वेड आने वाला है अब नोट में आप एक बात लिख ले नोट में एक बात लिख ले जो बात क्या है आपको मैं बोलता हूँ बात यह है कि किसी तत्व के परमाणू दरवेमान के से एम्यू हटागा ग्राम लगा देते हैं तो लो मैं लिखवा देता हूँ किसी तत्व के परमाणू दरवेमान के से ए एम्यू एम्यू हटा कर ग्राम लगा देते हैं ग्राम लगा देते हैं तो वह एक मौल परमाणू का दरवेमान हो जाता है यदि आप इंग्लिस में देखें तो इंग्लिस में क्या बहुते हैं यदि इफ जो एलीमेंट है element है उसके यदि जो उसकी मैंने जो unit बटाई थी AME होती है यदि AME को वहाँ से हटा कर यदि gram लगा दे तो वहाँ पर one more atom का यहाँ पर क्या आने वाला है मास आने वाला है यही इस नोड में मैंने लिख वाई है तो आप प्लीज इसे वीडियो पोस्ट करके इसे नोड कर सकते हो उसके बाद अपन यहाँ पर देखने वाले हैं अगला जो है topic अब जैसे समस्थानिक में होते हैं समस्थानिक अलग अलग यानि एक परमाणों के अरे लेटर्डियोज करेंगे और सफ परमाणों बार एवरेज एटोमिक मास जो कि अपनियापर फाइंड करने वाले हैं तो आप देखिए क्या होगा अब पहले सबसे पहले अपन देखेंगे ग्राम एटोमिक मास और फोर्मला के ओसत परमाणों बार का जो की एवरेज एटोमिक मास होता है उसका फोर्मला क्या होगा फिर उसके वेश्वेश पर एक यूसन करेंगे उसके बाद अपन नेक्स क्लास में आपे इस्टैडि करे है ठीक है स्टोडेंट अब यहां पर देखते हैं आगे लिखते हैं आगी दो टोपी का नाम है ओसत परमाणों बार ओसत परमाणों बार का इकलियोग यहां पर लिख लो एवरेज एटोमिक मास में अपन लिखेंगे इसका प्योग इसका प्योग समस्थानिकी उपस्थिति के कारण लिखो सीदा लिखो समस्थानिकों की उपस्थिति के कारण के कारण ओसत परमाणों बार का परियोग करते हैं आपने लोड कर लिया हुआ तो आगे अपन एक्जाम्पल देखते हैं एक्जाम्पल दिया हुआ है यहां पर एक्जाम्पल के दो आपको अच्छे समझ में आएगा कि एक जो क्लोरीन होता है क्लोरीन नेचर में दो समस्थानिक में पाई जाता है एक होता है और एक होता है क्लोरीन 37 तो यहां पर इसका जो यहां परमाणों बाहर दिया है इसका एवन दिया है इसका एटो दिया है और यह बता रखाएगी X1 जो नेचर में यह पाए जाता है यह 30-30 पाए जाता है और यह X2 यानि इसका जो 25-35 पाए जाता है तो इसके लिए फोर्मूला क्या बनने वाला है ओसत अनुबार का फोर्मूला होगा ओसत अनुबार अनुबार नहीं पर्मानुबार कि परमानु बार का जो फोर्म रहा होगा कि क्या होगा एवन एकस रॉन प्लस एक्टो एक्स तू आप इसे नोट कर ले याद भी कर ले कि अब टू एक्स तू अब टू यह त्री भी आ जाए फॉर भी जाए फाइव जाए तो इसका आगे तक इसे सोल कर सकते हैं अब टू तो यह हो गया ओसर्थ परमानु बारगा फॉर्म होगा तो आप इसे कॉपी में नोट अवेश्चे करें क्योंकि यह काफी ज़्यक्त काम में आने वाला है तो अपन इसको यहाँ तो यहां पर लिए तो इसके सोल करने वाले है इसे सोल थे इदर की साइड कर देते है इदर कर शो है एवन आपर मांस परागा लिखेंगे इज है बागा पाच्छिस वॉना सएथीस कि वाई तो यह वैलू अप्रोक्स आगी 37.50 वाई तो आप सोल करेंगे तो यह वैलू आने वाले हैं तो यहां से इसका जो वेट आने वाला है वेट क्या हुआ 37.5 तुराओ अब EMEU में परमणु का है तो यह वेट आपको एक मोल का पुछे तो एक मोल का कितने आला रहा है एक मोल का आने वाला है सोरी एक मिस्टेक हो गई मिस्टेक क्या होगी कि यहां पे 35.50 आने वाला है तो 30. ...5 हो जाएगा ठीक ए सुड़ेट तो यह आंटर आपको इस किलास में बता दिया हूँ अगली क्लास में अपन देहेंगे कि जो पर्माणों होते हैं कि मैंने एक लिस्ट बढ़ाँगा जिसमें आपको एमें मास एंड ग्राब में मास यहां पर नोट करूँगा आप उनको याद कर लीजिए वैसे तो यह जो आ प्रिजर में जितने भी कुसंट होते हैं जिन में काम आता है तो वो सब कुछ लिखा हुआ होता है कि इसका मांक्स इतना होता है तो प्लीज आफ बेड़े चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और यह आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे जादर जाजरा शेयर एंड लाइक करें थैंक्यों